अगर आप मसाला उद्योग चालू करना चाह रहे हैं तो सबसे बड़ा फोकस जो आप करिएगा वो हल्दी धनिया मिर्चा पे फोकस करिएगा।
मतलब जिसमें कोई एक।
मिक्सिंग वाला सिस्टम नहीं है कि हाँ ये मिक्स किया वो मिक्स किया और फिर अपना एक फ्लेवर दिया, वैसा कोई सिस्टम नहीं है। वो मार्केट में बहुत आसानी से और बहुत जल्दी मार्केट पकड़ता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित तिवारी और एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Amit business vlog में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है आ, क्योंकि आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि मसाला उद्योग के बारे में। बहुत से हमारे पास फ़ोन कॉल्स आते थे, बहुत से मैसेज आ रहे हैं, बहुत से कमेंट्स आते हैं कि सर मसाला उद्योग काम कैसा है, मतलब प्रॉफिटेबल बिजनेस है या नॉन प्रॉफिटेबल बिजनेस है या एवरेज है, या अगर अच्छा है तो क्यों अच्छा है और अच्छा नहीं है तो क्यों अच्छा है। तो उस चीज़ के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और शुरुआत करने के लिए मसाला उद्योग को आ, किस लेवल से शुरुआत करना चाहिए, कैसे शुरुआत करना चाहिए, आज मेन उसी चीज़ के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। वीडियो थोड़ा बड़ी हो सकती है, लंबी हो सकती है, तो वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको हर एक जानकारी प्राप्त हो। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दूसरी चीज़ ये कि हम जितनी भी वीडियो लेके आते हैं वो इंफॉर्मेशनल वीडियो होती है, कोई ऐसा सिस्टम नहीं होता है कि हम आपको कोई फेक बता दें कि हमें मशीन बेचनी है या हमें पैकेट बेचना है या ऐसा कुछ है। हम बिल्कुल जो ज़मीनी स्तर पे चीज़ होती है उसको लाने की कोशिश करते हैं, उसको बताने की कोशिश करते हैं कि हकीकत में क्या हो सकता है, हकीकत में क्या उसकी चीज़ है, तो उसी चीज़ को हम बताने की कोशिश करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है हमारे पास कि मसाला उद्योग कैसा बिजनेस है। देखिए मसाला उद्योग एक इतना ज़बरदस्त बिजनेस है, इतना बढ़िया बिजनेस है कि इससे बढ़िया बिजनेस हमारे नज़र में कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये ऐसा बिजनेस है कि डेली खपत, मतलब डेली का इस्तेमाल का काम की चीज़ वाला बिजनेस है। बहुत सारे बिजनेस है जिनका जैसे मान लीजिए आपने लिया, आज एक ले लिया, छः महीने बाद आप उसको खरीद रहे हैं। कुछ और चीज़ें, कपड़ा है आपने आज खरीद लिया, फिर दो महीने बाद तीन महीने बाद आप खरीद रहे हैं। लेकिन मसाला एक ऐसी चीज़ है जिसका हर घर में डेली का इस्तेमाल है, और चाहे कोरोना हो, चाहे लॉकडाउन हो, चाहे कोई भी आपदा आए, मसाला हमेशा चलने वाला काम है। तो हमारे हिसाब से काम बहुत बढ़िया काम है। मार्जिन की बात करें, अगर आप रिटेलिंग कर रहे हैं, नॉर्मल रिटेलिंग पे फोकस कर रहे हैं, तो लगभग 30 से 35% के आसपास का मार्जिन है। आप अपना मैन्युफैक्चरिंग करके और रिटेलिंग पे फोकस कर रहे हैं तो लगभग 30 से 35% के आसपास का मार्जिन है। मेन पॉइंट आता है कि मसाला उद्योग चालू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बिल्कुल चालू करना चाहिए अगर आपके पास बजट है, आप मार्केट में आपके पास अच्छा एक सोर्स है, आपका जो बढ़िया मार्केट का रिस्पांस है, मार्केट में पकड़ है, तो आपको ज़रूर चालू करना चाहिए। हाँ, चालू किस तरीके से करना चाहिए, जो एक साल के आसपास का, एक से डेढ़ साल के आसपास का हमारा अनुभव है पर्सनली मसाला उद्योग का, तो हम आपको बता रहे हैं कि मसाला उद्योग चालू किस लेवल से करना चाहिए। दोस्तों मसाला उद्योग जो है वो आपको चालू करना चाहिए बिल्कुल बेसिक लेवल से, हल्दी, धनिया, मिर्चा।
जी हाँ दोस्तों, सिर्फ तीन चीज़ों की शुरुआत अगर आप नया मसाला उद्योग लगा रहे हैं, नया अपना ब्रांड लगा रहे हैं, तो पहले सिर्फ तीन चीज़ों पे फोकस करिएगा, हल्दी, धनिया और मिर्चा। ये तीन चीज़, ये हमारी पर्सनली जो मतलब एक डेढ़ साल का हम marketing का जो हमारा सफ़र है और जो हम मार्केट में देख रहे हैं, जो रिस्पॉन्स आ रहा है, जो नए प्रोडक्ट को लेके समस्याएं आती हैं, उस चीज़ को लेके हम आपको बता रहे हैं कि हल्दी, धनिया, मिर्चा, ये सिर्फ तीन चीज़ पे शुरुआत में आप फोकस करिएगा। क्योंकि देखिए होता क्या है कि आपने या हमने, मान लीजिए पर्सनली हम अपना बता रहे हैं, हमने मसाला उद्योग अपना चालू किया जिसमें मीट मसाला, चिकन मसाला, सब्जी मसाला, हल्दी, धनिया, मिर्चा, छोला मसाला, पनीर मसाला, कई सारे आइटम बना दिए बना दिए कोई बात नहीं। समस्या कहाँ पे आती है? समस्या यहाँ पे आती है सर कि जब आप इतने सारे आइटम लेके मार्केट में पहुँचते हैं और पहुँचने के बाद होता क्या है कि कस्टमर जो है, कस्टमर मेन कहाँ फोकस करता है कि भाई ब्रांड पे, ठीक है, आपकी क्वालिटी से उसे मतलब नहीं है, पहली बार आपका मार्केट में आया है, वो क्वालिटी नहीं जानता है कैसा है क्या है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, या पर्सनली आप आ, कस्टमर की जगह पे अपने आप को रख के देखिए, हम अगर हम खुद ही हैं और हमें कोई सामान लेने जाना है तो हम ट्रस्टेड चीज़ ही लेंगे। कहने का मतलब है कि ये ब्रांड है वो मार्केट में बहुत बढ़िया बिक रहा है और उसको हम कई सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो पहले हम उसी को प्रेफर करेंगे, ना कि दूसरी चीज़ों को। नया ब्रांड हम किस कंडीशन में लेंगे, जहाँ पे हमें लगता है कि यहाँ पे हाँ अगर हम इसको ले लेते हैं तो कोई दिक्कत वाली प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि क्या है कि मान लीजिए मीट मसाला है, हर कंपनी का मीट मसाला अलग फॉर्मुलेशन पे बेस्ड होता है, अलग तरीके का स्वाद आता है और सबका अलग-अलग बनाने का तरीका होता है। कुछ लोगों का है कि जैसे हाँ एक फला ब्रांड है, कुछ लोग का फला ब्रांड है कि हाँ वही खाते हैं, तो वो नया ब्रांड लेने से कतराएंगे क्योंकि नया ब्रांड में उनको पता नहीं कि कैसा स्वाद है, पता चला वो एक किलो मीट लेके आ रहे हैं और आपका मसाला लेके बनाया, उनका स्वाद गड़बड़ हो गया या कुछ गड़बड़ हो गई, तो यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है। लेकिन हल्दी, धनिया, मिर्चा में क्या आपका प्लस पॉइंट होता है कि हल्दी, धनिया, मिर्चा में आपको कोई स्वाद नहीं देना है, जो मिर्चा आप दे रहे हैं वही मिर्चा वो दे रहे हैं, वही मिर्चा अगले पार्टी दे रही है। मिर्चे का जो टेस्ट है, कड़वापन है, वो वैसे मिर्चा का रहेगा। धनिया है, धनिया में भी सेम चीज़ें हैं, धनिया में भी आपको कोई एक पर्टिकुलर फ्लेवर नहीं बनाना है कि हाँ हमें भाई ये फ्लेवर देना है या इसका ऐसा स्वाद देना है। जो धनिया है आपने लेके पीस के दिया, सेम वही धनिया है। सेम चीज़ हल्दी में है, बस कलर का डिफरेंस आ जाता है कि हाँ भाई कलर किसी में कम आ रहा है, किसी में ज़्यादा आ रहा है, लेकिन स्वाद जो है हल्दी का वो सेम रहेगा, उसमें कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। इसीलिए दोस्तों हम आपसे कह रहे हैं कि अगर आप मसाला उद्योग चालू करना चाह रहे हैं तो सबसे बड़ा फोकस जो आप करिएगा वो हल्दी, धनिया, मिर्चा पे फोकस करिएगा, ताकि मार्केट में कोई दिक्कत ना हो। जब दुकानदार भी है तो वो भी नया ब्रांड को रखने की थोड़ा सा कम कोशिश करता है, सोचता है कि नया ब्रांड ना रखना पड़े, और अगर रख रहे हैं तो वो ब्रांड रखें जिसमें क्या है कि कस्टमर ले ले। आपका नया ब्रांड आप भले ही मार्जिन ज़्यादा दे रहे हैं, हम भले ही अपने प्रोडक्ट के मार्जिन ज़्यादा दे रहे हैं, लेकिन वो दिन भर में अगर दस पैकेट बिक रहा है और जो ब्रांडेड आइटम है वो दिन भर में सौ पैकेट बिक जा रहा है, तो वो सौ पैकेट रखना पसंद करेगा, भले ही उसमें एक पैसा बच रहा हो। हालांकि एक रुपये बचाने के चक्कर में वो ये आइटम कम रखना पसंद करेगा। लेकिन हल्दी, धनिया, मिर्चा, ये तीन आइटम ऐसे हैं, या जैसे जीरा पाउडर है, हालाँकि इसकी सेल कम होती है लेकिन फिर भी एक बता रहे हैं, मतलब जिसमें कोई एक मिक्सिंग वाला सिस्टम नहीं है कि हाँ ये मिक्स किया वो मिक्स किया और फिर अपना एक फ्लेवर दिया, वैसा कोई सिस्टम नहीं है। वो मार्केट में बहुत आसानी से और बहुत जल्दी मार्केट पकड़ता है। जब आपका मार्केट पकड़ ले हल्दी धनिया मिर्चा से, हल्दी और धनिया मिर्चा का जब आपका मार्केट बढ़िया पकड़ ले, दुकानदारों से और कस्टमर के बीच में एक बढ़िया रिलेशन बन जाए, उसके बाद क्या करिए आप, उसके बाद आप अपना मसाला जो है, गरम मसाला, मीट मसाला, चिकन मसाला, सब्जी मसाला, इस तरीके के अन्य मसालों को जो है आप अपनी लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। हम पर्सनली जो एक डेढ़ साल का हमारा एक्सपीरियंस है वो हम आपको उस बेसिस पे बता रहे हैं कि हमने शुरुआत में किया, शुरुआत में मीट मसाला या गरम मसाला बहुत कम लोग प्रेफर करते थे, ज़्यादातर जो हमारे बिकता था हल्दी धनिया मिर्चा ही बिकता था। अब जब धीरे धीरे जब हाँ जहाँ जहाँ हल्दी धनिया मिर्चा जा रहा है वहाँ पे फिर मीट मसाला हमारा जाने लगा, लोगों ने उसको स्वाद लिया, उसका टेस्ट किया, उन्हें अच्छा लगा, उसके बाद अब वो लेना शुरू कर दिए हैं। लेकिन शुरुआती लेवल में जो है वो हल्दी धनिया मिर्चा ही सबसे ज़्यादा मार्केट पकड़ाने वाली चीज़ थी और जिसकी वजह से हमारी मार्केट बन रही है और आगे भी बन ही रही है अभी भी। तो इसी चीज़ पे आप लोग फोकस करिएगा। ये बिल्कुल मतलब ज़मीन की सच्चाई जो है वो हम आपको बता रहे हैं। लोग कुछ भी बता देते हैं, बहुत से वीडियोज़ हैं जिसमें बहुत चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन जो फैक्ट है, जो हकीकत है, उस चीज़ को हम आपको बता रहे हैं कि हकीकत यही है कि अगर आप मसाला उद्योग चालू कर रहे हैं तो सिर्फ हल्दी धनिया मिर्चा पे फोकस करिएगा। बाकी आइटम का जो आपका पैसा बच रहा है उसको आप मार्केट में लगा दीजिएगा। मार्केट में आ, मार्केटिंग के लिए ऑफर्स देके दुकानदारों को, कस्टमर्स को उस तरीके से प्रभावित करके आप मार्केटिंग बनाइए, मार्केट में पकड़ बनाइए। उसके बाद जो है जब आपका रिस्पॉन्स बढ़िया है तब आप बाकी आइटम का चालू करिए। तो दोस्तों ये कुछ बहुत ही ज़रूरी पॉइंट थे कि जिसको अगर आप मसाले उद्योग चालू करना चाह रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है जानना, क्योंकि होता क्या है कि पैसा है लगा दिया, चालू कर दिया, आगे सेल नहीं हो रही है तो वहाँ पे समस्या आती है। देखिए किसी का भी पैसा हो, चाहे पैसा आपका हो चाहे हमारा हो, पैसा पैसा होता है, बहुत मेहनत से कमाया जाता है। कोई पेड़ पे लगा नहीं है कि आदमी ने तोड़ लिया और बस काम अपना शुरू कर दिया। बहुत मेहनत से पैसा आता है तो उस पैसा का यूटिलाइजेशन सही जगह पे हो, बस हम यही चाहते हैं। इसीलिए हम आपको ये सब जानकारी दे रहे हैं। ये सब जानकारी आपको कोई देता नहीं है सर, इतनी मतलब डीपली जो नॉलेज है, जो फैक्ट नॉलेज है, जो ओरिजिनल नॉलेज है, वो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि भाई हम भी बहुत एक छोटे लेवल से काम शुरू किया है, छोटे लेवल से हैं, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो एक एक पैसे की कीमत समझते हैं सर, कितनी मेहनत से इंसान पैसा कमाता है। वो पैसा आपका वेस्ट ना हो, गलत जगह पे ना लगे, आप जो काम करें उसमें आपको मतलब नुकसान ना हो, तो इसलिए हम आपको बता रहे हैं। अगर आप ये तीन शुरुआत हल्दी धनिया मिर्चा से करके उसके बाद आपका मार्केट पकड़ ले, फिर आप अगले पॉइंट पे आप फोकस करिए, दूसरे मसाले पे फोकस करिए, तो आपका बिजनेस कभी भी फ्लॉप नहीं होगा, हमेशा बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ेगा, बहुत बढ़िया चलेगा। तो इस चीज़ पे फोकस करिएगा।
तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो में कुछ आपको जानकारी प्राप्त हुई होगी, कुछ अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर आपको कुछ जानकारी मिल रही है तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी ऐसी जानकारी मिलते रहे। अगर कोई अपना मसाला उद्योग चालू करना चाहता है या कुछ ऐसा प्लानिंग कर रहा है तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उन्हें जो है एक मतलब नॉलेज मिल सके। जो पैसा गलत जगह पे फंसने वाला है उसको ना फंसा के वो अपना सही जगह पे फोकस करके, मार्केटिंग में फोकस करके और या अन्य जगह पे फोकस करके अपना काम शुरू कर लें, उसमें कम बजट में और अच्छा काम शुरू कर सकते हैं। इसी तरह की, की अन्य वीडियो हम लाते रहते हैं अपने चैनल पे, इंफॉर्मेशनल वीडियो या नए बिजनेस आइडिया के वीडियो लाते रहते हैं, देखते रहते हैं। अगर आपके पास भी कोई सुझाव है कि हम इस तरीके का वीडियो बनाएं या कुछ अन्य टॉपिक है आपके पास जो आप बता सकें कि हाँ आप इस पे सर वीडियो बनाइए, तो कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर करिएगा, अपने सजेशन ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में। जय सिया राम।